हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। और अभी सुबह का टाइम हो रहा था तो मैं बहुत जल्दी जाग गई थी और मैं कर लग गई किचन की सफ़ाई में, क्योंकि दिवाली आ रही है तो किचन की साफ़ सफ़ाई भी बहुत ज़रूरी है। और सुबह सुबह ही मैं जब भी सफ़ाई करती हूँ, सुबह के टाइम करती हूँ, क्योंकि सुबह के टाइम ऐसा होता है दिन भी छोटा होने लगा, सुबह फटाफट से हो भी जाती है और पूरे दिन फिर थोड़ा बहुत काम रह भी जाए तो वो दिन में फ्री कर लो। इस वजह से मैं सुबह के टाइम ज़्यादा करती हूँ और दिन में जब करो ना तो शाम ही होती है। इस वजह से मैं जितना हो सके जल्दी सुबह ही लगती हूँ साफ़ सफ़ाई करने में।
तो सुबह
सुबह कुछ काम मैं हस्बैंड की ड्यूटी जाने से पहले कर लेती हूँ और कुछ बाद में कर लेती हूँ। इस तरह से मेरी बहुत अच्छे से साफ़ सफ़ाई हो जाती है और मैं एक एक रैक करके एक एक विंडो की उसकी सफ़ाई करती हूँ। ये नहीं मैं पूरी किचन फैला लूँ, क्योंकि इससे ना इकट्ठा करने में भी सामान समेटने में बहुत दिक्कत होती है। तो मैंने कि चलो इस तरह से कर लो तो बहुत ज़्यादा आसानी से हो जाती है सफ़ाई। और ये है स्टील के डिब्बे, तो मैं इनको साफ़ नहीं करूँगी क्योंकि ये भरे हुए हैं और इनमें पानी जाने का डर है। तो इन डिब्बों में मैं अभी इसी तरह से मैं पोंछ के रख देती हूँ क्योंकि ये भरे और जब ये खाली हो जाते हैं तो मैं इनको एक एक करके साफ़ करती रहती हूँ बीच बीच में, तो ये ज़्यादा गंदे नहीं होते हैं। और जब कोई सूखा सामान हो तो मैं निकाल के इनको पूरा ही अंदर से बाहर साफ़ कर देती हूँ और जब ये भरे हुए हों तो मैं ऐसे नहीं निकालती हूँ, ऊपर से साफ़ करने में बहुत अच्छे से साफ़ हो जाते हैं और फिर मेरे ज़्यादा डिब्बे गंदे नहीं होते हैं। क्योंकि जब भी कोई खाली होता है सामान निकलता है उसमें से तो मैं इस तरह से कर लेती हूँ, उसी टाइम करके रख देती हूँ, तो मेरे ज़्यादा गंदे नहीं होते हैं। तो थोड़े थोड़े करते रहो ना इस तरह से सामान को साफ या डिब्बों को, तो कोई गंदगी नहीं होती है। और वैसे भी गंदे तो होते नहीं हैं, पर कर लेती हूँ, सोचती हूँ कि चलो त्योहार आ रहा है तो कुछ ना कुछ साफ सफाई कर लो तो अच्छे लगते हैं, क्योंकि ऑयल वगैरह के तो दाग लग ही जाते हैं। तो हल्के हल्के से ऑयल के हाथ लगने पे ही हल्के फुल्के ऑयली हो जाते हैं, वैसे बिल्कुल गंदे नहीं होते हैं। और मैं इसकी भी सफाई मैंने एक तो समेट दी है और मैंने दूसरी खोल ली, तो मैं इसको भी इसी तरह से साफ कर देती हूँ। मैं एक एक करके करती हूँ तो मुझे बहुत आसानी हो होती है इस तरह से सफाई करने में, क्योंकि आप जानते ही हो मेरे पास ये छोटा बेबी है तो उसकी वजह से फिर काम भी करना मुश्किल हो जाता है। तो मैं इस तरह से एक एक करके जितना भी हो जाता है मैं कर लेती हूँ। और फिर हस्बैंड के लिए मैं खाना बनाना है तो उनको भी देखना पड़ता है, सारा काम ही हमारी ज़िम्मेदारी है, तो हमें किस तरह से साफ सफाई करनी है तो वो मैं उस तरह से साफ कर देती हूँ।
तो मुझे इस तरह से ना साफ़ सफ़ाई करने में बहुत आसानी होती है, जैसे पूरी किचन ना फैलाओ और एक एक विंडो करके साफ़ कर दो। और इससे बहुत आसानी से सफ़ाई भी हो जाती है और पता भी नहीं चलती है, थकान भी नहीं होती है कि हमने कितना काम कर लिया और कितना नहीं। तो बहुत अच्छे से साफ़ सफ़ाई हो जाती है और ये कप वगैरह तो यूज़ होते ही रहते हैं तो मैंने इनको भी नहीं साफ़ किया। ये तो डेली के डेली हो जाते हैं यूज़। क्योंकि ट्रे वगैरह जो बीच बीच में यूज़ होती रहती हैं और फिर इसके बाद जो भी कुछ सामान था हल्के फुल्के तो मैंने वो साफ़ कर दिए और इससे मेरी किचन एकदम क्लीन हो जाएगी और फिर इसके बाद मैं लग गई किचन में क्योंकि क्योंकि हस्बैंड को भी ड्यूटी पे जाना है तो मैंने कहा चलो खाना भी बनाना ज़रूरी है तो मैं सारा सामान और मेरा पता भी नहीं चला मैं आधी किचन साफ़ कर चुकी अब नीचे की रह गई तो मैं खाना बनाने के बाद कर लूँगी। और मैंने जो कुछ भी किया और ये धुले हुए थे तो मैं इनको पोंछ रही हूँ क्योंकि थोड़ा गीला तो होते ही हैं। तो उसी वजह से मैंने इधर दूध रख दिया और चाय बनने रख दी और मैंने ये चलो हस्बैंड जब तक थोड़े होंगे तो मैं झाड़ू लगा देती हूँ यहाँ क्योंकि मैं अभी पोछा नहीं लगाऊँगी और झाड़ू लगा दूँगी, अभी आधी किचन रह गई है साफ़ करने को। तो मैं इसी तरह से साफ़ सफ़ाई करती हूँ, बहुत अच्छे से साफ़ सफ़ाई हो जाती है और मुझे पता ही नहीं चलता है कि कब सफ़ाई हमने कर ली और कोई इतना गंदा होता नहीं है। मैं झाड़ू लगाने के बाद सारा कुछ काम करने के बाद रिसु भी जाग गया था और रिसु को मैंने टीवी चला दी तो रिसु अपनी मस्ती में लग गई और मैं सब्ज़ी काटने लगी। तो मैंने कहा चलो अभी तो हस्बैंड नहीं जाएँगे, थोड़ा टाइम है तो मैं सब्ज़ी तब तक मैं बना देती हूँ, खाना भी पूरा तैयार हो जाएगा, उसके बाद फिर साफ़ सफ़ाई भी करनी है। तो तो मैंने यहाँ सब्ज़ी बनने रख दी और सब्ज़ी बन रही है, तब तक मैं रोटी सेक लूँगी, आटा लगा लिया था और इसके बाद मैं रोटी भी सेकने लगी। तो मैंने कि चलो जब तक फ्री होंगे हस्बैंड तब तक मेरा खाना भी तैयार हो जाएगा। तो मैं यहाँ रोटी बनाने लगी और मैं खाना बनाने के बाद फ्री हुई तो मैंने यहाँ जो कपड़े पड़े हुए थे मैंने मॉर्निंग में लगा दिए थे तो मैं वो कपड़े डालने लगी। अब नहीं ये भी सूखते जाएँगे क्योंकि दिन वैसे भी छोटा हो गया और धूप भी कम आने लगी तो मैंने कि चलो कपड़े भी धीरे धीरे सूख जाएँगे। अब बहुत टाइम लगता है कपड़े सूखने में और फिर ये डिब्बे जो अभी गीले थे मैंने देखा उठा के लेकिन अभी सूख नहीं पाए। तो उसी में और फिर यहाँ ऑयल का रखते हैं डिब्बा तो मैं उस जगह पॉलीथीन लगा देती हूँ ना, इससे बहुत अच्छे से साफ़ हो जाता है तो गंदगी नहीं होती है। अगर ऐसे ही उस पर रख दो तो बहुत ज़्यादा गंदा हो जाता है नीचे तल्ली से, क्योंकि कितना भी साफ़ करो फिर भी ऑयल वाली जगह तो हो ही जाती है। तो मैं यहाँ पे इसमें पॉलीथीन लगाने के बाद और मैं इसमें चाय पत्ती जी वाला जो मैंने अंदर से धुल दिया था तो मैं वो पलटने लगी। और मेरी किचन खाना बना ही चुकी हूँ, किचन अभी बहुत फैली हुई है तो मैंने तो मैं यहाँ जो डिब्बे मैंने धुले थे, वो मैं पोंछ-पोंछ के रख देती हूँ, अभी खाली हैं और जब भी मार्केट करूँगी क्योंकि मैं त्योहार पे जब सफ़ाई होती है उसके बाद फिर मार्केट भी जाते हैं तो जो खाली के डिब्बे होते हैं वो भर जाते हैं क्योंकि सामान ही आ जाता है एक्स्ट्रा का, फिर वो उसमें भर जाते हैं। इस वजह से मैं खाली रख देती हूँ जब भी कोई साफ़ सफ़ाई करती हूँ। तो ऐसा होता ही है क्योंकि मार्केट हम लोग जाते हैं ना तो ये लगेगा कि अरे डिब्बे कम पड़ गए और जब वो सामान निकल जाता है तो ऐसा लगेगा अरे बहुत ज़्यादा हैं, ये तो खाली भी बने हैं। तो इस तरह से होता है और जब साफ़ सफ़ाई हो जाए तो एकदम से खाली-खाली सामान भी हो जाते हैं और कुछ चीज़ें वैसी भी। तो यहाँ नमक का डिब्बा बहुत टाइम से अंदर से नहीं धुला था तो मैंने इसको भी धुल दिया और ये सूख गया तो मैंने इसमें नमक डाल दिया। और यहाँ ये सब्ज़ी मसाला, पनीर मसाला तो मैं इनको थोड़ा सा पैक कर रही हूँ, मैंने कि ये खुले हुए रखे और इनमें मैं रख देती हूँ भर के क्योंकि इनका अंदर का मैंने कवर नहीं निकाला, ऐसे डायरेक्ट मैंने रख दिया। तो जब भी खाली होते हैं तो मैं थोड़ा सा इधर उधर कर देती हूँ तो थोड़ा सा चेंज लगता है कि चलो और फिर रिसू का जो मैं दूध में डालती हूँ बूरा तो मैंने इसे भी ख़त्म, काम ख़त्म करने की सोची मैंने क्योंकि पैकेट लाती हूँ तो मैं एक बार इसको छलनी से छान देती हूँ कि थोड़ा बहुत कहीं कुछ हो और बच्चे के दूध में डाल रहे तो थोड़ा बच्चे की साफ़ सफ़ाई में ज़्यादा ध्यान रखनी पड़ती है कोई चीज़ है। तो मैं इसको छान के ही हमेशा भरती हूँ क्योंकि वैसे कई बार ऐसा भी होता है कि चींटी वगैरह हो जाती है या कुछ भी निकल आता है, कुछ कभी-कभी कालापन भी होता है। और फिर मैं अंदर नीचे की साफ़ सफ़ाई में लग गई तो मैंने कि चलो इन्हें भी साफ़ कर देती हूँ धीरे-धीरे। तो इस तरह से साफ़ सफ़ाई करने में ना मुझे बहुत आसानी होती है। रिसु अगर रो भी जाए तो किचन फैला नहीं मिलेगा, जो ये लगेगा कि हाँ चलो आधी हो गई या कुछ भी एक एक करके सामान रख देती हूँ और बहुत अच्छे से सफ़ाई भी हो जाती है, कोई टेंशन भी नहीं होती है, ये नहीं लगेगा कि पूरा सामान फैला हुआ है। तो मैं पहले शादी से पहले तो पूरा मैं किचन एक तरफ़ से साफ़ करती थी क्योंकि मुझे अच्छा नहीं लगता है कि इस तरह से साफ़ करो। लेकिन अब बच्चों में होता है तो बच्चे को भी ध्यान रखना और भी काम देखने तो फिर मैंने इस तरह से मैं साफ़ करने लगी तो मुझे इस तरह से बहुत अच्छा लगने लगा। मैंने कि चलो पूरा किचन भी नहीं फैलता है और बहुत अच्छे से सफ़ाई भी हो जाती है। और यहाँ मैंने फिर जो सामान रखते हैं चम्मच वगैरह तो मैंने वो उस रैक को साफ़ कर दिया। मैंने ये इसे भी अंदर से और मैं इसे गीले कपड़े से कर देती हूँ, आधा मैंने भिगो लिया, आधा गीला है। तो इस तरह ना बहुत गंदी थोड़ी मालूम नहीं पड़ती है और जब साफ़ करने बैठो तो थोड़ा सा निकलता है, ज़्यादा कुछ नहीं तो थोड़ा बहुत तो होता ही है। और बीच बीच में जब भी सफ़ाई करो कर लेनी चाहिए क्योंकि इनमें हम लोग बर्तन रखते हैं, खाने पीने की चीज़ें बर्तनों में होती हैं तो साफ़ सफ़ाई का ज़्यादा ध्यान रखना है, रखने की ज़रूरत होती है। इस वजह से मैं बहुत अच्छे से क्लीन कर देती हूँ और इसके बाद फिर मैं किचन में पूरी क्लीनिंग मेरी धीरे धीरे इसी तरह से हो जाती है और बहुत आसानी होती है इस तरह से क्लीन करने में किचन।
तो फ्रेंड्स, मैं इसी तरह से अपनी पूरी किचन क्लीन कर लेती हूँ और मैं अपने वीडियो का यहीं करती हूँ एंड। और आप लोगों को वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना और न्यू हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।